Hello friends, welcome back in Agri Mantra channel. इस Agronomy lecture में आज हम डिस्कस करने वाले हैं टू मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक। पहला है Depth of ploughing एंड दूसरा है classification of watershed. तो जानेंगे इन दोनों इंपॉर्टेंट के बारे में डिटेल में, जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। Agriculture field officer and other competitive exam में इस टॉपिक से क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पे क्लिक करिए ताकि आपको Agriculture job notifications की video and agriculture competitive exam की वीडियो टाइम से मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं तो Depth of ploughing. तो इसको तीन क्लासेस में डिवाइड किया गया है, जिसको हम बात करेंगे। ये जो आपकी क्लासिफिकेशन है वो अकॉर्डिंग टू क्रीडा हैदराबाद के अकॉर्डिंग है। क्रीडा क्या है आपका? Central research institute for dryland agriculture. मैं रिपीट करता हूँ, central research institute for dryland agriculture, जिसकी जो स्थापना हुई थी वो 1985 में हुई थी। तो यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है क्रीडा क्या है, कहाँ पर स्थित है, हैदराबाद में, कब स्थापित हुआ, 1985 में। अब बात कर लेते हैं कि इसके अकॉर्डिंग जो Depth of ploughing को डिवाइड किया गया है वो तीन क्लासेस में किया गया है। पहला है आपका शैलो डेप्थ, शैलो ploughing. तो शैलो ploughing की बात करेंगे तो यहाँ पर 5 टू 6 सेंटीमीटर डेप्थ रखते हैं। अब यहाँ पे बात आती है ploughing होता क्या है। तो ploughing मैं आपको इंग्लिश में बता देता हूँ। Ploughing is the process of breaking, loosening the soil and turning it for uprooting weeds and aerated the soil. तो ploughing क्या करता है, सॉइल के जो क्लॉट्स होते हैं उनको ब्रेक करता है, उसको लूज करता है और टर्न कर देता है, उसके वीड जो होते हैं उनको अपरूट कर देता है, उनको उखाड़ देता है और सॉइल में एरिएशन बना देता है। उसी प्रोसेस को हम ploughing कहते हैं। तो ploughing का यहाँ पर जो पहला क्लास है वो क्या है, शैलो ploughing. तो शैलो ploughing में 5 टू 6 सेंटीमीटर डेप्थ रहती है, उसी ploughing को हम शैलो ploughing बोलते हैं। तो क्वेश्चन सीधा सीधा आता है कि शैलो ploughing में हम कितनी डेप्थ रखते हैं, तो 5 से 6 सेंटीमीटर हम डेप्थ रखते हैं। सेकंड है मीडियम ploughing. अगर हम मीडियम ploughing की बात करेंगे तो इसमें जो डेप्थ होती है ploughing की वो 15 टू 20 सेंटीमीटर रखते हैं। ठीक है, यहाँ पर अगर क्वेश्चन आता है कि मीडियम ploughing में कितना डेप्थ रखते हैं तो 15 to 20 centimetre is the right answer. आगे बात कर लेते हैं, तीसरा है डीप ploughing. जैसा कि नाम से समझ में आ रहा है डीप होता है ये, तो यहाँ पर जो आपकी गहराई होती है, जो डेप्थ होती है ploughing की, वो होती है 25 से 30 सेंटीमीटर। ठीक है, तो यहाँ पे हमारे तीन क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। उसके साथ हमने ये भी जाना क्रीडा कब इस्टेब्लिश हुआ, इसका फुल फॉर्म क्या है और ये कहाँ पर स्थित है। तो सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर मिल गई। अब चलते हैं आगे एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक पे, जो कि आपका है classification of watershed. अब हम बात कर लेते हैं watershed की क्लासिफिकेशन, और उससे पहले जान लेते हैं कि watershed होता क्या है। तो ध्यान से सुनिए, a watershed describe an area of land that contain a common set of streams and rivers that all drain into a single larger body of water such as larger river or lake.
तो हिंदी में मैं आपको बता देता हूँ, watershed एक ऐसा एरिया होता है, एक ज्योग्राफिकल एरिया होता है जिसमें बहुत सारे छोटे-छोटे इनपुट होते हैं, चाहे उसमें आपकी रिवर्स हो सकती है छोटी-छोटी, आपके कैनाल्स हो सकते हैं। तो इसमें बहुत सारे इनपुट आपको देखने को मिलते हैं, लेकिन एक मेन आउटलेट आपको देखने को मिलता है। तो हम ये बोल सकते हैं कि watershed एक ऐसा एरिया होता है जिसमें बहुत सारे इनपुट होते हैं और एक आउटलेट होता है, क्योंकि आउटलेट भी कहीं ना कहीं उसका होगा। तो जो आउटलेट होता है वो कोई लार्ज बॉडी होती है, वाटर बॉडी, और वही हमारा क्या कहलाता है, watershed. अब हम बात कर लेते हैं classification of watershed. तो यहाँ पे पांच क्लासेस में क्लासीफाई किया गया है इस watershed को। तो वन बाय वन जानते हैं कि कौन-कौन से watershed होते हैं और उनका एरिया कवरेज कितना होता है। तो पहले बात कर लेते हैं मिनी watershed. मिनी watershed का जो एरिया होता है वो टेन टू हंड्रेड हेक्टेयर होता है। कहीं कहीं पे एक से लेके सौ हेक्टेयर भी रखा दिया हुआ है, लेकिन यहाँ पे हम बात कर रहे हैं तो मेरे according ten to hundred hectare area coverage होता है, जिसको मिनी watershed बोलते हैं। आगे बात करेंगे, दूसरा है माइक्रो watershed. माइक्रो watershed का जो एरिया कवरेज होता है वो होता है आपका हंड्रेड से लेके वन थाउजेंड हेक्टेयर। या हम बोल सकते हैं कि अगर कोई watershed है उसका अगर एरिया सौ से लेके एक हज़ार हेक्टेयर है तो वो क्या कहलाएगा आपका, वो माइक्रो watershed कहलाएगा। ठीक है, आगे बात कर लेते हैं तीसरा जो आपका है मिली watershed. मिली watershed का जो एरिया कवरेज होता है वो एक हज़ार से लेके दस हज़ार हेक्टेयर का होता है। ठीक है, तो क्वेश्चन अगर आ जाता है कि मिली watershed का एरिया कितना होता है तो एक हज़ार से लेके दस हज़ार hectare is the right answer. आगे बात कर लेते हैं, फोर्थ है सब मैक्रो watershed. तो यहाँ पे बात करते हैं सब मैक्रो watershed की। तो इसका जो एरिया कवरेज होता है वो ten thousand to fifty thousand hectare होता है। दस हज़ार हेक्टेयर से लेके पचास हज़ार हेक्टेयर, उसको हम सब मैक्रो watershed बोलते हैं। लास्ट है आपका जो सबसे बड़ा है मैक्रो watershed. जो सबसे बड़ा watershed होता है और उसका एरिया भी सबसे ज़्यादा होता है पचास हज़ार हेक्टेयर से ज़्यादा, more than fifty thousand hectare area होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, मैक्रो watershed बोलते हैं। तो यहाँ से हमारे पांच क्वेश्चन तैयार हो गए और छठवां ये हो गया कि watershed को हम कितनी क्लासेस में क्लासीफाई कर सकते हैं। तो पांच क्लासेस में हम इसको क्लासीफाई कर सकते हैं और पांच कौन-कौन से हैं, mini watershed, micro watershed, milli watershed, sub macro watershed और मैक्रो watershed. अब यहाँ पे जो क्वेश्चन आएंगे वो पांच कैसे क्वेश्चन आएंगे कि माइक्रो watershed का कवरेज एरिया कितना होता है, तो सौ से लेके एक हज़ार हेक्टेयर। अगर किसी ने पूछ लिया सब मैक्रो watershed का एरिया कवरेज कितना होता है तो दस हज़ार हेक्टेयर से पचास हज़ार हेक्टेयर। तो ये हमारे हो गए classification of watershed. इससे पहले हमने जाना ploughing के कितने टाइप्स थे, कितने क्लासेस में उसको हमने डिवाइड किया था। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है, थोड़ा भी हेल्पफुल लग रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि सभी स्टूडेंट तक ये वीडियो पहुंच सके।
अब बात कर लेते हैं आज का क्वेश्चन, और उससे पहले हम आंसर दे देते हैं कल के क्वेश्चन का। तो कल के वीडियो में जो क्वेश्चन पूछा गया था वो आपका क्वेश्चन था कि इंडिया की average rainfall, annual average rainfall कितनी है। तो आंसर सभी ने सही दिया है, 119 सेंटीमीटर किसी ने दिया है, किसी ने 1190 मिलीमीटर दिया है। तो मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप मिलीमीटर में चलेंगे तो 1194 एम एम मतलब ग्यारह सौ चौरानवे एम एम होता है। और अगर आप सेंटीमीटर की बात करेंगे तो 119.4 मतलब 119.4 सेंटीमीटर। तो दोनों आंसर आपके सही हैं। और आप बात कर लेते हैं आज का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जिसका सही आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिख के भेजना है। तो आज का क्वेश्चन है, which country having highest irrigation efficiency. मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ, which country having highest irrigation efficiency. तो आपको उस कंट्री का नाम बताना है जिसकी इरिगेशन एफिशिएंसी सबसे ज़्यादा है कंट्री वाइज में, ठीक है। कंट्री लेवल की बात कर रहे हैं, तो ऐसी कौन सी कंट्री है जिसकी इरिगेशन एफिशिएंसी अदर कंट्री के कंपेयर में सबसे ज़्यादा है। तो आपको आंसर पता होगा, मुझे उम्मीद है। तो जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट करिए। तो ये था आज का इंपॉर्टेंट सेशन। अगर आपको सेशन पसंद आया तो लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करिए, ताकि हम जल्दी ही आपके लिए वीडियो लेकर आएँ। अगर आप चाहते हैं किसी इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में वीडियो लेकर आऊँ तो प्लीज़ आप कमेंट करिए, मैं कोशिश करूँगा जल्दी से जल्दी आपके स्पेशल टॉपिक पे मैं वीडियो लेकर आऊँ। इसका पीडीएफ आपको हमारे Telegram Channel पर मिल जाएगा, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। और हमारा एफबी पर भी पेज है Agri Mantra नाम से, वहाँ आप सर्च कर सकते हैं। और टेलीग्राम पर Agri Mantra नाम से ही हमारा टेलीग्राम पे चैनल है, वहाँ भी आप जुड़ सकते हैं। वहाँ पर आपको सारे नोट्स की पीडीएफ और competitive exams के जो भी आपके नोट्स हैं वो इजीली आपको अवेलेबल हो जाते हैं। तो ये था आज का सेशन। सेशन देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।